अब रण होगा।
संग्राम बड़ा भीषण होगा।
बर्द नहीं अब रण होगा।
संग्राम बड़ा भीषण।
अधिकारी लेगा घूस।
उसमें डंडा एक डंडा घूस।
जो अधिकारी खाए माल।
उसके पुचका दे ये गाल।
जो
मारो सालों को।
जय जवान।
जय किसान।
बुंदेल।
पिछले तीन दिनों से बुंदेलखंड का किसान आमरण अनशन पर बैठा है। किसानों का आरोप है कि यहाँ पर जो हजारों ट्रैक्टर खड़े हैं उनकी उड़द की फसल नहीं तौली जा रही। हमारे साथ किसान नेता हैं, उन्हीं से हम बात करते हैं कि आखिरकार बुंदेलखंड के किसानों को आमरण अनशन पर क्यों बैठना पड़ा, सरकार से क्या चाहते हैं और क्या सरकार उनकी नहीं सुन रही है।
देखिए, यहाँ पर गुरसरांय मंडी में उड़द खरीद केंद्र खुला हुआ है सरकारी रूप से और हम लोग यहाँ पर हजारों क्विंटल उड़द लिए बैठे हैं। लगभग 300 ट्रैक्टर हैं यहाँ पे और जो एक एक हफ्ते से किसान रुके हुए हैं और यहाँ पे उड़द खरीद केंद्र में भारी धांधली हो रही है। एक हज़ार रुपया पर क्विंटल किसानों से लिया जा रहा है। अगर किसी के पास 20 क्विंटल है तो उससे बीस हज़ार रुपया लिया जा रहा है, तब उसका 20 क्विंटल माल तौला जा रहा है, उसकी फसल तौली जा रही है। और जिसके पास पैसा नहीं है उसको यहाँ पे एक एक हफ्ते से खड़ा कराया गया है। और यहाँ पे केंद्र प्रभारी का ये कहना है कि हमें एसडीएम, डीएम और विधायक को पूरा इसका कमीशन देना पड़ता है। ये इसी एक हज़ार में से सौ सौ दो दो सौ रुपये पर हेड जाता है, इसलिए यहाँ पर किसानों के भ्रष्टाचार में लिप्त हैं।
ये बताइए, यहाँ तो किसान नेता ही विधायक हैं, आखिर उनके राज्य में ऐसा कैसा हो रहा?
देखिए, आज जो योगी सरकार है, ये सारे किसान जो अपने आप को किसान नेता होने का दम्भ भरते थे, ये आज भाजपा के मकरजाल में ये सत्ता के आगे नतमस्तक हैं, किसानों की आवाज़ आगे बढ़ाने में अक्षम हैं। और हम चाहते हैं कि यहाँ के विधायक आगे आएँ, किसानों की आवाज़ उठाएं, लेकिन ये वो ऐसा नहीं कर पा रहे हैं। ये लोग पैसा कमाने में, पैसे की लूट में लगे हुए हैं।
अभी तक आप तीन दिन से बैठे हैं, स्थानीय विधायक या कोई अधिकारी आया आपकी सुनवाई करने?
देखिए, आज तीसरा दिन है और अभी तक कोई भी अधिकारी, एसडीएम से लेके तहसीलदार से लेखपाल से मंडी का कोई भी अधिकारी और कोई भी विधायक, कल विधायक आए थे वो घूम के पर्यटक की तरह चले गए। कोई भी किसानों का हाल चाल लेना किसी ने भी मुनासिब नहीं समझा।
ऐसा नहीं लगता कि ऐसे में जो किसान नेता है, यहाँ के जो स्थानीय लोगों ने विधायक बनाया है, उन्हें उन्हें किसानों की समस्या, किसानों का दर्द सुनना चाहिए, उनकी मदद करनी चाहिए?
देखिए, किसानों ने इसी बात को लेकर, मोदी जी की बात पर विश्वास को लेके, विधायक जी के किसान नेता होने की बात को लेके यहाँ के किसानों ने जमकर उनको वोट दिया और उनको सीट पे पहुंचाया। लेकिन बहुत निराश है किसान, बहुत हताश है किसान और इनके कृत्यों को देखकर, इनके कुकृत्यों को देखकर किसान परेशान है।
अच्छा, हमारे साथ एक और जो किसान नेता है उनसे हम बात करते हैं। आप आप भी इनके साथ बैठे हैं,
हम यहाँ पर परसों से बैठे हैं, मतलब तीसरा दिन है आज हमारा यहाँ पे।
तो किस प्रकार की धांधली हो रही है, कितनी बड़ी संख्या में किसानों के यहाँ ट्रैक्टर खड़े हैं तुलने के लिए, वो तुलाई नहीं हो रही है?
यहाँ पर करीब 300 ट्रैक्टर खड़े हैं यहाँ पे। और 300 ट्रैक्टर का कम से कम 9000 कुंटल अनाज उड़द जो है ट्रैक्टरों पे है। तो चार करोड़ छियासी लाख रुपए का माल ट्रैक्टर किसानों का इस मंडी में आज रखा हुआ है। और ये खरीद केंद्र वाले जो है तोलने में आनाकानी कर रहे हैं।
तो क्या इसमें कमीशन लिया जा रहा है, किस प्रकार की धांधली हो रही है?
भाई कमीशन का खेल है, पूरा पूरा कमीशन खेल। यहाँ एक हजार कुंटल पे जो है कई किसानों से मैं मांगा गया है और उनसे बात भी की गई। हमने इस बात पे हमने बात भी की, केंद्र प्रभारियों से बात की, डीएम से बात की, एसडीएम से बात की, तो कोई बात सुनने को तैयार नहीं है।
क्या लगता है यहाँ पर जो किसानों का माल जैसे नहीं तुल रहा है तो क्या आड़तियों का माल तोला जा रहा है किसानों की आड़ में?
ये आड़तियों का माल आता है रात में और अब या फिर बाहर इनके, इनके बाहर भी कांटे लगे हुए हैं, तो यहाँ से लोड करेंगे ट्रक में सौ बोरा और बाकी लोड कर लेंगे पाँच सौ बोरा ट्रकों पे बाहर से, मतलब अपने अपने फड़ों से आड़तियों का ही माल जा रहा है।
किसान जो आरोप लगा रहे हैं, हमारे साथ कुछ महिला किसान भी बैठी है, उनसे हम बात करेंगे कि आप लोग को धरने पर बैठना पड़ा।
हम इस मांगों को लेके धरने पे बैठते हैं कि जो किसान इतना मजबूर था तो वो मजबूर किसान के उसके उर्दा नहीं तुल रहे थे, तो हम लोगों के पास शिकायत आई, विधायक के पास गए वो, तो विधायक ने कहा जाओ सब हो जाएगा, तो वो नहीं आए। जब इसीलिए नहीं आ पाए वे, तो हमारे किसान राष्ट्रीय अध्यक्ष जी के पास आए, तो अध्यक्ष जी ने कहा कि हम तो धरना प्रदर्शन करेंगे किसानों के मा, माल तुलने पर, और अगर माल नहीं भी तोलेंगे तो हम लोग झाँसी जाएंगे डीएम के पास और उनसे ये कहेंगे हमारा माल तोलिए, नहीं तो हम आप तो हमारे किसान भाई लटकते फांसी पे, अब हम उन्हीं को लटका देंगे, योगी और मोदी जी को लटकाएंगे, जो चमचे हैं सांसद विधायक इनको भी लटकाएंगे। और सब किसानों से कहते हैं, हाथ जोड़ के निवेदन करते हैं आप लोगों से, और ये बात हमारी मोदी योगी और मोदी तक भिजवाइए आप, जैसे हो सके वैसे।
ये थे हमारे साथ जो बुंदेलखंड के किसान हैं जो धरने पर हैं, उनका आक्रोश आप देख रहे हैं किस प्रकार से प्रशासन और केंद्र सरकार और प्रदेश सरकार को लताड़ रहे हैं। पुष्पेंद्र यादव, timesamachar, झाँसी।